प्यारे बच्चों, आज हम आपकी हिंदी की व्याकरण की पुस्तक का पहला अध्याय, भाषा विचार, इसके बारे में बात करेंगे। भाषा विचार को अंग्रेजी में कहते हैं फिलोलॉजी। भाषा क्या है? भाषा एक वह माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने मन के भाव दूसरों तक पहुँचा पाते हैं और दूसरों के मन के भाव समझ सकते हैं। भाषा के मुख्य दो रूप हैं, मौखिक और लिखित। मौखिक भाषा वह भाषा होती है जब हम बोलकर किसी को अपने मन के भाव बताते हैं और लिखित भाषा वह भाषा होती है जब हम लिखकर अपने मन के भावों को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं। अब एक प्रश्न उठता है, एक संकेतिक भाषा, वह कौन सी भाषा होती है? संकेतिक जो भाषा है वह भाषा होती है जो संकेतों द्वारा अपने मन के भावों को बताना, किंतु इस भाषा को अभी व्याकरण के अंतर्गत नहीं लिया गया। इसका कारण यह है कि इसमें ज़रूरी नहीं कि दूसरा व्यक्ति संकेतों द्वारा आपके मन के भावों को समझ पाए, इसलिए इस भाषा के रूप को व्याकरण के अंतर्गत नहीं लिया गया। मातृभाषा। मातृभाषा वह भाषा होती है जिसमें बालक जो अपने जन्म के तुरंत बाद पहली भाषा अपनी माँ या परिवार से सीखता है, वह कहलाती है उसकी मातृभाषा। राष्ट्रभाषा। राष्ट्रभाषा बच्चों वह भाषा होती है जो देश में ज़्यादातर लोगों द्वारा बोली जाती है। भारतवर्ष की राष्ट्रभाषा है हिंदी, क्योंकि हिंदी भाषा देश के ज़्यादातर लोगों द्वारा बोली जा रही है। उसके बाद है राज राजभाषा। राजभाषा वह भाषा होती है जो भाषा देश के सरकारी और गैर सरकारी दोनों क्षेत्रों में या दोनों कार्यालयों में ज़्यादातर प्रयोग में लाई जाती है। भारत देश में हिंदी ही देश की राष्ट्र राजभाषा है, यानी कि हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा के साथ साथ राष्ट्र राजभाषा भी कहलाती है। उसके बाद आती है मानक भाषा। विद्वानों के द्वारा जो भाषा में एक रूपता लाने के लिए भाषा के जिस रूप को मान्यता दी गई है वह है मानक भाषा।
कहने का भाव है, जो विद्वान लोग हैं, उन्होंने भाषा में एक रूपता लाने के लिए भा, जिस भाषा को मान्यता प्राप्त की करवाई है, वह भाषा मानक भाषा कहलाती है। अब यहाँ प्रश्न उठता है कि बोली और भाषा में क्या अंतर है। बच्चों, जो भाषा है उसका जो क्षेत्र है बहुत विस्तृत है, जबकि बोली का क्षेत्र सीमित है। भाषा का ही अल्प विकसित रूप बोली कहलाता है। इसका जो प्रयोग है बहुत ही कम क्षेत्र में हुआ होता है, कहने का मतलब सीमित क्षेत्र में ही होता है और प्राय इसमें साहित्य की रचना नहीं होती। बोली में जो लोकगीत, लोक कथाएँ होती हैं, उनकी रचना तो होती है, लेकिन यह जो होती है ये मौखिक रूप में प्रचलित होते हैं। हिंदी भाषा की जो कुल 18 जो बोलियां हैं वो परिचलित परिचलित हैं, कहने का बाद वो ज़्यादा ही मानी जा रही हैं। इसके बिल्कुल उल्टा अगर चलते हैं तो बोली के बिल्कुल दूसरे रूप में भाषा आती है, जो बोली का विकसित रूप है। इसमें साहित्य की रचना होती है और बोली से कहीं ज़्यादा विस्तृत इसका क्षेत्र है। आपको बता दें कि भारतीय संविधान में जो बाईस भाषा है, बाईस भाषा मतलब ट्वेंटी टू भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है। इसके बाद है लिपि। बच्चा, जो लिपि होती है वो लिखने का ढंग होती है। हर भाषा की एक अपनी लिपि होती है। यहाँ आप देख सकते हैं कि देखो, संस्कृत, हिंदी, गुजराती, नेपाली और मराठी, इन भाषाओं की लिपि है जो एक समान ही है देवनागरी, जबकि उर्दू की फारसी, पंजाबी की गुरमुखी, बांग्ला की बांग्ला, अंग्रेजी की रोमन, जर्मन की रोमन, फ्रेंच की रोमन और जापानी की क्या है, हीरागाना। या इसके अतिरिक्त भी कई नाम आपकी पुस्तक में दिए गए हैं। इससे आपके समक्ष पता चलता है कि हर भाषा के लिखने का एक अलग अलग ढंग है, इसलिए उनके जो ये अलग अलग ढंग को लिपि कहा जाता है। अब आपके सामने आता है साहित्य। साहित्य क्या है? ज्ञान के संचित कोश को साहित्य कहा जाता है।
ये जो साहित्य होता है, इसके दो भेद हैं, एक होता है गद्य साहित्य और एक होता है पद्य साहित्य। गद्य साहित्य वह होता है जो साधारण रूप में, यानी कि बोलचाल की भाषा के रूप में लिखा जाता है। इसमें आते हैं जैसे कहानी, लेख, जीवनी, संस्मरण, पत्र, उपन्यास, ना, नाटक। ये देखिए, ये आपकी पुस्तक में दिया गया है। उसके बाद आता है पद्य साहित्य। पद्य साहित्य जो होता है काव्य शैली में प्रस्तुत किया जाता है और इसको गाया जा सकता है। इस विधा के उदाहरण हैं गीत, कविता, गजल, पद्य, दोहे, छंद, ये सारे इसके अंतर्गत आते हैं। अब आता है व्याकरण। मेरे प्यारे बच्चों, व्याकरण वह एक शास्त्र है जो कि भाषा के शुद्ध रूप को बोलना, लिखना और पढ़ना सिखाता है। इसके द्वारा ही हमें पता चलता है कि भाषा का शुद्ध रूप क्या है। यदि व्याकरण से दूर होकर हम भाषा को बोलने लिखने का प्रयत्न करेंगे तो यह शब्द हमें बहुत ही अटपटे लगेंगे। धन्यवाद।